नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
हजारीबाग में 11,850 को मिला ऑफर लेटर। उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल के 11,850 प्रशिक्षित युवाओं को Jharkhand सरकार की ओर से सोमवार को ऑफर लेटर दिया गया। निर्धारित कार्यक्रम के तहत मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन हजारीबाग नहीं पहुंच सके। ऐसे में Jharkhand सरकार के मंत्री सत्यानंद भोक्ता और आलमगीर आलम ने युवक युवतियों को ऑफर लेटर दिया। वहीं उनके साथ बड़कागांव विधायक अम्बा प्रसाद, बरही विधायक उमाशंकर अकेला और गांडेय विधायक सरफराज अहमद भी उपस्थित थे। कार्यक्रम निर्धारित समय एक बजे से लगभग डेढ़ घंटे विलंब से शुरू हुआ है और शाम के पाँच बजे कार्यक्रम समाप्त हुआ। ऐसे में छात्र छात्राओं के चेहरे में थकान भी देखने को मिली। गर्मी के कारण भी छात्र छात्राओं का हाल बेहाल था। सुरक्षा दृष्टिकोण से किसी भी व्यक्ति को पानी का बोतल भी कार्यक्रम स्थल पर ले जाने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन ऑफर लेटर लेने के बाद रोजगार मिलने की उम्मीदों से उनके चेहरे पर मुस्कान लौट आई। इस कार्यक्रम सरकार के मंत्री आलमगीर आलम और सत्यानंद भोक्ता मौजूद थे। इसके अलावा विधायक अम्बा प्रसाद मौजूद थी। तेजस्विनी कर्मचारियों का प्रदर्शन, प्रोजेक्ट भवन घेराव के दौरान पुलिस के साथ धक्का मुक्की। Jharkhand में तेजस्विनी प्रोजेक्ट बंद होने पर तेजस्विनी कर्मचारी लगातार आंदोलन पर हैं। इसको लेकर सोमवार को Ranchi में तेजस्विनी कर्मचारियों ने विरोध प्रदर्शन किया। यहां प्रोजेक्ट भवन घेराव करने पहुंचे कार्यकर्ताओं के साथ पुलिस की नोकाझोंकी भी हुई। बता दें, सेवा विस्तार की मांग को लेकर आंदोलनरत राज्य के तेजस्विनी कर्मचारी सोमवार को प्रोजेक्ट भवन घेराव के लिए राजधानी Ranchi पहुंचे। हालांकि इस दौरान प्रभात तारा मैदान से प्रोजेक्ट भवन जा रहे तेजस्विनी कर्मचारियों को प्रशासन द्वारा बीच में ही रोक दिया गया, जिस वजह से वे प्रोजेक्ट भवन तक नहीं जा सके। इस दौरान आंदोलनकारियों की पुलिस से नोकाझोंकी भी हुई। प्रशासन द्वारा धारा 144 लगाए जाने से तेजस्विनी कर्मचारियों की नाराजगी साफ दिखी गई। डेंगू की रोकथाम के लिए राज्य में पूरी तैयारी, मंत्री। स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने कहा है कि डेंगू की रोकथाम को लेकर Jharkhand सरकार ने पूरी तैयारी की है। सभी नगर निकाय को एंटी लार्वा के छिड़काव का निर्देश दे दिया गया है। विभाग उन जिलों पर पैनी नज़र बनाए हुए हैं जहां डेंगू के मामले ज़्यादा मिले हैं। स्वास्थ्य मंत्री सोमवार को सरायकेला जिले के आदित्यपुर में जनसुनवाई के बाद मीडिया को संबोधित कर रहे थे। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा है कि आदित्यपुर समेत जमशेदपुर में डेंगू के मामले बढ़े हैं। जमशेदपुर के कई इलाकों के लोग इसकी चपेट में आए हैं। इसके साथ ही अन्य मौसमी बीमारियों से निपटने के लिए विभाग को अलर्ट किया गया है। सभी सिविल सर्जन को अस्पतालों में जरूरी इंतजाम करने को कहा गया है। इसके साथ ही साफ सफाई की समुचित व्यवस्था करने को नगर निकाय को निर्देश दे दिया गया है।
शिबू सोरेन की तबीयत बिगड़ी, अस्पताल में भर्ती। झामुमो सुप्रीमो सह Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री शिबू सोरेन की तबीयत बिगड़ गई है। इसके बाद उन्हें सोमवार को दिल्ली के सर गंगाराम अस्पताल में भर्ती कराया गया है। डॉक्टरों के मुताबिक शिबू सोरेन को किडनी, सांस लेने में तकलीफ व हाई ब्लड प्रेशर की समस्या के बाद अस्पताल में भर्ती कराया गया। डॉक्टरों के अनुसार फिलहाल उनकी हालात स्थिर है। जानकारी के मुताबिक सोमवार को शिबू सोरेन दिल्ली से मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के साथ Ranchi लौट रहे थे, लेकिन दिल्ली एयरपोर्ट पर उन्हें परेशानी महसूस हुई, जिसके बाद उन्हें अस्पताल ले जाया गया। यहां डॉक्टरों ने उनकी जांच की। अस्पताल के एक वरिष्ठ डॉक्टर के मुताबिक उन्हें डायलिसिस की जरूरत है। शिबू सोरेन की किडनी से संबंधित सभी जांच की गई है। उपचार के बाद तबीयत स्थिर है। उन्हें जल्द ही छुट्टी मिलने की उम्मीद है। JAC board matric inter compartmental exam result जारी। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने इस साल आयोजित हुए मैट्रिक और इंटर की कंपार्टमेंटल परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया है। साथ ही जैक अध्यक्ष ने बताया है कि पारा शिक्षकों की आकलन परीक्षा का रिजल्ट भी इसी हफ्ते जारी कर दिया जाएगा। बता दें, Jharkhand एकेडमिक काउंसिल ने इस साल जुलाई महीने में हुए इंटर और मैट्रिक की कंपार्टमेंटल परीक्षा का परिणाम जारी कर दिए हैं। जैक द्वारा जारी रिजल्ट में मैट्रिक कंपार्टमेंटल परीक्षा में तिरसठ प्रतिशत विद्यार्थियों ने सफलता प्राप्त की है। वहीं इस साल मैट्रिक कंपार्टमेंटल परीक्षा में छियालीस सौ छप्पन विद्यार्थी शामिल हुए थे, जिसमें से उनतीस सौ अंठावन विद्यार्थी पास हुए हैं। पारा शिक्षक आकलन परीक्षा परिणाम इसी सप्ताह। पारा शिक्षकों के आकलन परीक्षा का रिजल्ट इस सप्ताह जारी होने की संभावना है। जैक अध्यक्ष अनिल कुमार महतो ने कहा है कि मैट्रिक इंटर कंपार्टमेंटल परीक्षा का परिणाम जारी होने के बाद अब आकलन परीक्षा के ही रिजल्ट की तैयारी है। जैक द्वारा इसे अंतिम रूप दिया जा रहा है। उम्मीद है कि इसी सप्ताह पारा शिक्षकों के आकलन परीक्षा का भी रिजल्ट प्रकाशित कर दिया जाएगा। आकलन परीक्षा को लेकर जारी उत्तर कुंजी पर जो आपत्ति प्राप्त हुए थे उसका भी निराकरण कर दिया गया है, जिसके लिए जैक द्वारा विशेषज्ञों की टीम बनाई गई थी। उन्होंने बताया है कि पहले फाइनल उत्तर जारी किया जाएगा, उसके बाद रिजल्ट जारी होंगे। गौरतलब है कि राज्य में पहली बार पारा शिक्षकों से सहायक अध्यापक बनने शिक्षकों का आकलन परीक्षा 30 जुलाई को आयोजित किया गया था, जिसमें सफल होने वाले शिक्षकों के मानदेय में 10 प्रतिशत की बढ़ोतरी का प्रावधान सरकार के द्वारा किया गया है। Ranchi में ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम की जनसुनवाई। एआईसीसी के आदेश पर शुरू हुए कांग्रेस कोटे के मंत्रियों की जनसुनवाई तीसरा सोमवार को Jharkhand प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय भवन में कांग्रेस विधायक दल के नेता और ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने जनसुनवाई की। इसमें बड़ी संख्या में राज्य के अलग अलग जिलों से समस्याएं लेकर फरियादी जनसुनवाई में पहुंचे। इस जनसुनवाई में रामगढ़ जिले में अगस्त महीने में हुए शमशाद की हत्या मामले को लेकर उनके परिजन भी पहुंचे। इस दौरान मृतक शमशाद की पत्नी ने मंत्री आलमगीर आलम से पति की हत्या को मॉब लिंचिंग बताते हुए मदद की गुहार लगाई है। वहीं शमशाद की पत्नी ने दोषियों पर कार्रवाई और सरकार से मदद मिलने की विनती की है।
Jharkhand में गलत खबर का करना होगा खंडन, बना पोर्टल। Jharkhand में गलत खबर प्रकाशित करने वालों को उसका खंडन करना होगा। सरकार के निर्देश पर मीडिया मॉनिटरिंग पोर्टल बनाया गया है, जो झूठी और भ्रामक खबरों पर नजर रखेगा। बता दें, टेक्नोलॉजी के दौर में समाज में मेन स्ट्रीम मीडिया के साथ साथ सोशल मीडिया का प्रभाव बढ़ा है। लोगों तक तेज़ी से सूचनाएं पहुंच रही है। सरकार कुछ अच्छा कर रही है तब भी और कहीं कमी है तब भी। हालांकि इसका एक दूसरा पक्ष भी है। लोगों तक जल्द से जल्द खबरें पहुंचाने की होड़ में कई भ्रामक बातें कंफ्यूज भी क्रिएट कर रही है। कई गलत वायरल खबरों का असर सरकारी सिस्टम पर पड़ रहा है। इसको देखते हुए राज्य सरकार के निर्देश पर आईटी विभाग ने एक पोर्टल तैयार किया है, जो खबरों के आधार पर जनता और विभागों के बीच पुल का काम करेगा। इसको नाम दिया गया है मीडिया मॉनिटरिंग पोर्टल। अगर खबर गलत निकली तो संबंधित मीडिया हाउस को खंडन के लिए कहा जाएगा। सरकारी स्कूलों के शिक्षकों के ट्रांसफर में उलझन। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में शिक्षकों के ट्रांसफर की ऑनलाइन प्रक्रिया उलझ गई है। Jharkhand प्लस टू शिक्षक संघ ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर ऑफलाइन ट्रांसफर प्रक्रिया अपनाने की मांग की है। बता दें, राज्य में इन दिनों सरकारी स्कूलों के शिक्षकों के स्थानांतरण के लिए ऑनलाइन आवेदन लिए जा रहे हैं। शिक्षा विभाग के द्वारा जारी यह प्रक्रिया टीचर ट्रांसफर पोर्टल के माध्यम से पूरा करने की तैयारी की गई है, लेकिन जिस तरह से शिक्षकों के ट्रांसफर की प्रक्रिया अपनाई गई उसमें कई तरह की खामियां हैं। शिक्षकों का मानना है कि पोर्टल में कई तरह की खामियां हैं, खासकर विद्यालयों का नाम और समुचित रिक्तियों को लेकर पूरी जानकारी इसमें नहीं दी गई। इन सब के बीच Jharkhand प्लस टू शिक्षक संघ ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर राज्य के सरकारी प्लस टू विद्यालयों के पीजीटी शिक्षकों के ऑनलाइन स्थानांतरण की प्रक्रिया के नियमों को शिथिल करते हुए ऑफलाइन स्थानांतरण की सुविधा प्रदान करने की मांग की है। चिट फंड केस मामला, 45 दिन में कमेटी बनाकर पैसा दिलाने का आदेश। चिट फंड केस में Jharkhand हाईकोर्ट ने अहम निर्णय सुनाया है। हाईकोर्ट ने सरकार को 45 दिनों के भीतर हाई लेवल कमेटी बनाकर निवेशकों का पैसा दिलाने का आदेश राज्य सरकार को दिया है। हाई कोर्ट के इस आदेश के बाद निवेशकों के डूबे पैसे जल्द मिलने की उम्मीद है। बता दें, नॉन बैंकिंग कंपनियों में पैसे जमा कर निकासी के लिए परेशान निवेशकों के हित में Jharkhand हाईकोर्ट ने बड़ा फैसला सुनाया है। नॉन बैंकिंग अभिरक्षा निवेशक सुरक्षा समिति के जनहित याचिका पर सुनवाई के बाद हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को आदेश दिया है कि 45 दिन के भीतर हाई लेवल कमेटी बनाए और निवेशकों के डूबे हुए पैसे को मुहैया कराए। ट्रक और हाईवा संचालकों की हड़ताल शुरू। Ranchi के ओरमांझी क्षेत्र से गिट्टी, ईंट और बोल्डर ढोने वाले सभी ट्रक और हाईवा का परिचालन सोमवार से बंद हो गया है। बंद करने का फैसला शनिवार को हुए ओरमांझी ट्रक एसोसिएशन की बैठक में लिया गया।
जिसकी अध्यक्षता कृष्णा साहू कर रहे थे। बैठक में ट्रक और हाईवा संचालकों ने अपनी परेशानी बताते हुए कहा है कि हम सभी आरटीओ, डीटीओ, एमवीआई, माइनिंग और Ranchi जिले के सभी थानों से परेशान हो गए हैं, क्योंकि वाहन के कागजात और थाने में एंट्री कराने के नाम पर हम लोगों से जबरन वसूली की जा रही है। न्यू गिरिडीह Ranchi ट्रेन को आज मिलेगी हरी झंडी। केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री अन्नपूर्णा देवी एवं गिरिडीह सांसद चंद्र प्रकाश चौधरी 12 सितंबर की सुबह साढ़े दस बजे न्यू गिरिडीह स्टेशन से नई ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। यह ट्रेन न्यू गिरिडीह Ranchi के बीच चलेगी, जो जमुआ, धनबाद, महेशपुर हॉल्ट, कोडरमा, हजारीबाग डाउन, वहीं बरकाकाना, मेसरा एवं टाटी सिलवे में भी रुकेगी। उद्घाटन के दिन ट्रेन संख्या जीरो तीन तीन जीरो नौ new Giridih Ranchi special train divert route via Barkakana, Mori, Tati Silwe होकर चलेगी। ट्रेन में कुल 345 सीटें होंगी। तेरह सितंबर से भी कुछ दिनों तक यह ट्रेन डाइवर्ट रूट से ही चलेगी, जबकि ट्रेन का निर्धारित मार्ग बड़काकाना, मेसरा, टाटी सिलवे है। बेरोजगारों को रोजगार देकर आत्मनिर्भर बनाना है मंत्री। मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि Hemant सरकार ने समर्पित भावना से Jharkhand वासियों के हित में काम कर रही है। राज्य के बेरोजगारों को रोजगार मुहैया कराना हमारी सरकार की प्राथमिकता है। सर्वजन पेंशन योजना, बिरसा हरित ग्राम योजना, दीदी बाड़ी योजना, फुल्लो झानो योजना, सावित्रीबाई फुले योजना समेत कई अन्य कल्याणकारी योजनाओं को लाकर हमारी सरकार ने राज्य के जनता को लाभ पहुंचाने का काम किया है। केंद्र सरकार ने घोषणा किया था कि कच्चे मकान में रहने वाले ग्रामीणों को आवास देगी, पर खेद के साथ कहना पड़ रहा है कि दो वर्ष बीत गए पर Jharkhand को पीएम आवास का पैसा नहीं मिला। इसलिए हमारी सरकार ने दो हज़ार तेईस चौबीस में सभी गरीबों को अबुआ आवास देने की योजना बनाई है। बाबूलाल ने Hemant सरकार पर किया प्रहार। बीजेपी की संकल्प यात्रा रामगढ़ पहुँची है। रामगढ़ विधानसभा क्षेत्र की संकल्प यात्रा को संबोधित करते हुए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने Hemant सरकार पर कड़ा प्रहार किया है। कहा है कि राज्य में लूट और भ्रष्टाचार का बोलबाला है। उन्होंने कहा है कि राज्य को लूटने से बचाना है तो इस सरकार को हटाना होगा। बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने कहा है कि राज्य के विकास के नाम पर कोई काम नहीं हो रहे हैं, सिर्फ कामकाजी विकास हो रहा है, धरातल पर विकास दिखाई नहीं दे रहा। उन्होंने कहा है कि राज्य में एक तरफा खान खनिज, कोयला, लोहा, पत्थर, बालू समेत अन्य खनिज संपदा की लूट मची है। दूसरी ओर अपराधी बेलगाम है। पुलिस प्रशासन शांति व्यवस्था बहाल करने की जगह अन्य कार्यों में व्यस्त है। Jharkhand राज्य अंतर जिला फुटबॉल टूर्नामेंट में मंत्री मिथिलेश ने की क्रिकेट स्टेडियम की घोषणा।
राज्य फुटबॉल संघ के अध्यक्ष मिथिलेश ठाकुर ने कहा है कि गढ़वा जिले में पहली बार राज्य स्तरीय फुटबॉल टूर्नामेंट का आयोजन किया जा रहा है। इसमें राज्य के सभी जिले के खिलाड़ी भाग ले रहे हैं। उन्होंने कहा है कि यह टूर्नामेंट 18 सितंबर तक चलेगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन खेल और खिलाड़ियों को आगे बढ़ाने के लिए निरंतर प्रयासरत हैं। खेल के क्षेत्र में राज्य को अव्वल बनाने का सरकार प्रयास कर रही है। एशिया कप हॉकी का आयोजन भी Jharkhand में होने जा रहा है। इसके अलावा Hemant सरकार खेल के कई बड़े आयोजन राज्य में कराकर खिलाड़ियों को आगे बढ़ाने का काम कर रही है। उन्होंने कहा है कि सरकार राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय स्तर के खिलाड़ियों की नौकरी में भी सीधी नियुक्ति कर रही है। गोड्डा में ड्यूटी के दौरान वन कर्मी की मौत। वन विभाग के नर्सरी में एक कर्मी की रविवार की ड्यूटी के दौरान अचानक तबीयत बिगड़ गई। इसके बाद अस्पताल में इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। मौत की सूचना के बाद आक्रोशित लोगों ने सोमवार को गोड्डा कॉलेज मोड़ के पास मुआवजा की मांग को लेकर जाम लगा दिया और बीच सड़क पर जमकर हंगामा किया। घर वालों का आरोप है कि वन विभाग उससे अतिरिक्त काम लेता था, जिसके चलते उसकी मौत हो गई। मृतक की पहचान अर्जुन साव सदर प्रखंड स्थित अमरपुर गांव निवासी के रूप में हुई है। Jharkhand में डेंगू के 302 संदिग्ध मिले, 30 में पुष्टि। राज्य में डेंगू चिकुनगुनिया के दस्तक से लोग सकते में हैं। विभिन्न जिलों में डेंगू और चिकुनगुनिया पांव पसार रहा है। सोमवार को राज्य भर में डेंगू के 302 संदिग्ध मरीज मिले हैं। इनमें से दो सौ चौरानवे लोगों ने अपना जांच करवाया है, जिसमें से 30 लोगों में डेंगू की पुष्टि हुई है। वहीं पूर्वी सिंहभूम में डेंगू के 109 संदिग्ध मरीज मिले हैं, जिनमें से 8 मरीजों में डेंगू की पुष्टि हुई है, जबकि dumka में 21 संदिग्ध मिले हैं। सभी मरीजों ने डेंगू जांच के लिए अपना सैंपल दिया है, रिपोर्ट का इंतजार किया जा रहा है। वहीं Ranchi में पंचानवे संदिग्ध मरीज मिले हैं, इनमें से 11 डेंगू की पुष्टि हुई है, जबकि सरायकेला में 20 और साहेबगंज में 12 डेंगू के संदिग्ध मरीज मिले हैं। वहीं रामगढ़ में डेंगू के 5 संदिग्ध मिले हैं, जांच के बाद सभी में डेंगू की पुष्टि हुई है। हजारीबाग में 13, dumka में 21, देवघर में 7, धनबाद में 12, गढ़वा में 3, कोडरमा में 2, पलामू में 2 डेंगू के संदिग्ध मरीज मिले हैं। हेलीकॉप्टर में खराबी के कारण Cm Hemant हजारीबाग नहीं पहुंचे। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने अपनी घोषित कार्यक्रम में हजारीबाग नहीं जाने पर खेद प्रकट किया है। उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि दिल्ली से Ranchi आने के बाद हेलीकॉप्टर में तकनीकी खराबी आ गई, इस कारण मैं हजारीबाग नहीं जा सका। अपने प्यारे युवा भाइयों एवं बहनों के बीच ऑफर लेटर वितरण कार्यक्रम में शामिल नहीं हो सका, जिसके लिए मैं खेद प्रकट करता हूं। उन्होंने कहा है कि सरकार में मेरे साथ ही मंत्री आलमगीर आलम, सत्यानंद भोक्ता तथा अन्य विधायकों द्वारा ऑफर लेटर वितरण किया गया है। उन्होंने कहा है कि राज्य के होनहार स्थानीय युवाओं के बारे में पूर्ववर्ती सरकारों ने कभी नहीं सोचा था, जबकि हमारी सरकार युवाओं को नौकरी और रोजगार प्रदान कर रही है।
Ranchi में खेला गया एसएसबी फुटबॉल टूर्नामेंट का फाइनल मैच। Ranchi जिले के बेड़ो प्रखंड मुख्यालय स्थित महादानी मैदान में सामुदायिक पुलिसिंग योजना के तहत एसएसबी फुटबॉल टूर्नामेंट का फाइनल मैच खेला गया। इस मैच का उद्घाटन विधायक शिल्पी नेहा तिर्की ने फुटबॉल किक मारकर किया। फाइनल मैच जामाटोली और नेहालू पंचायत की टीम के बीच खेला गया, जिसमें जामाटोली की टीम ने एक जीरो से विजय हासिल की है। फुटबॉल टूर्नामेंट के विजेता और उप विजेता टीम को ग्रामीण SP Manish Topo, DSP Rajat Manik Bakhla, inspector Arun Kumar, थाना प्रभारी मुकेश कुमार हेम्ब्रम और उप प्रमुख मोदसिर हक ने शील्ड मेडल और हेलमेट देकर सम्मानित किया है। रिम्स में डेंगू पीड़ित की मौत, गढ़वा में भी लक्षण वाले रोगी की मौत। डेंगू का डंक फैलता जा रहा है। सोमवार को राज्य में दो जगहों से डेंगू पीड़ित या उसके लक्षण पाए जाने वाले दो मरीजों की मौत की सूचना है। हालांकि सरकारी आंकड़े में ये तो मौत शामिल ही नहीं है। बता दें, महुदा के लालबंकला न्यू कॉलोनी निवासी तिरपन वर्षीय भवानी दास की मौत Ranchi के रिम्स में रविवार की शाम इलाज के क्रम में हो गई। वे डेंगू से पीड़ित थे। पहले उनका इलाज स्थानीय चिकित्सक से कराया गया। धन्यवाद।